हेलो, मैं हूँ रेखा यादव और आप देख रहे हैं Boldsky. लंबे समय से लोग इस गलत फहमी में जीते आ रहे हैं कि Curd यानी दही को योगर्ट भी कहा जाता है। अगर आप भी ऐसा सोचते हैं कि Curd और योगर्ट दोनों एक ही खाने वाली चीज़ है और केवल इनके नाम अलग अलग है, तो आप बिल्कुल गलत हैं। जी हाँ, कुछ लोग कहते हैं कि दही को भारत में Curd कहते हैं, जबकि अमेरिका में इसे योगर्ट के नाम से जाना जाता है। और अगर इसे और भी ज़्यादा कंफ्यूज करना है तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रोबायोटिक योगर्ट भी मार्केट में अवेलेबल है। तो Curd, योगर्ट या प्रोबायोटिक Curd में क्या अंतर है? आइए इस माजरे को साफ करते हैं और जानते हैं इनके सच्चाई के बारे में। क्या है दही या फिर Curd? अगर दही की बात करें तो इसे दूध के बैक्टीरियल फर्मेंटेशन द्वारा बनाया जाता है, यानी कि दूध को जमाने के लिए इसमें एसिडिक कर्डलिंग एजेंट डाला जाता है। दही बनाने के लिए दूध को 30 से 40 डिग्री सेल्सियस तक उबालने के बाद ठंडा कर इसमें एक चम्मच दही डाली जाती है। अब दही में लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया आ जाने की वजह से इसमें मौजूद बैक्टीरिया कुछ ही घंटों में तेजी के साथ बढ़ने लगते हैं और पूरे दूध को जमा देते हैं। दही में काफी सारा कैल्शियम और प्रोटीन पाया जाता है। ये उन लोगों को आसानी से हजम हो जाता है जिन्हें दूध आसानी से नहीं पच पाता। अब ये योगर्ट क्या है? योगर्ट को भी ठीक दही की तरह ही तैयार किया जाता है, लेकिन इसे जमाने के लिए दो तरह के बैक्टीरिया मिलाए जाते हैं और मिलाने के बाद ये एक होमोजेनस और स्टैंडर्ड शेप में आ जाता है। इससे ये भी सुनिश्चित होता है कि योगर्ट गुणवत्ता में अच्छा है और इसमें सही मात्रा में बैक्टीरिया शामिल है। योगर्ट की बात करें तो इसकी शुरुआत मध्य एशिया में हुई है। इसकी शुरुआत अचानक ही किसी गड़बड़ी से हुई, यही अमूमन माना जाता है। 19वीं शताब्दी तक इसका चलन बढ़ा। जब 20वीं शताब्दी में योगर्ट अमेरिका पहुंचा और मार्केट से जुड़ा तो दुनिया भर में इसका प्रचलन बढ़ गया। वहीं दही का इस्तेमाल योगर्ट के मुकाबले कई सौ साल पहले से किया जा रहा है। सेहत के हिसाब से देखा जाए तो दही में मौजूद अच्छे बैक्टीरिया इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बनाते हैं। ये महिलाओं में वेजाइना इन्फेक्शन को रोकता है। दही का ये फायदा लेने के लिए किसी भी फॉर्म में खाया जा सकता है। आप इसे फल या मसाले में मिक्स करके खा सकते हैं। साथ ही इसका सेवन आपको हाई ब्लड प्रेशर के खतरे से बचाता है। ये दिल की बीमारियों और स्ट्रोक से बचाने में मददगार है। वहीं अगर आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो भी इसका इस्तेमाल काफी असरदार है। दही में मौजूद लैक्टिक एसिड और एंटीफंगल प्रॉपर्टीज डैंड्रफ को खत्म करते हैं। साथ ही दही में मौजूद कैल्शियम शरीर में कार्टिसोल हार्मोन को बनने से रोकता है। यह हार्मोन हाइपरटेंशन, मोटापे और कोलेस्ट्रॉल से बनने की वजह से होता है। दही में मौजूद जिंक, फास्फोरस स्किन को गोरा बनाता है।
इसलिए इसका फेस पैक भी काफ़ी फायदेमंद है। वहीं अगर योगर्ट की बात करें तो योगर्ट और दही में सबसे बड़ा अंतर ये है कि जहां एक मीडियम कटोरी दही आपको 20 से 25 ग्राम प्रोटीन देती है, वहीं योगर्ट से आपको 10 से 20 ग्राम प्रोटीन मिल जाता है। अगर आप रोज़ाना वर्कआउट करते हैं तो योगर्ट आपके लिए बेस्ट है। योगर्ट आपके वर्कआउट की थकान को कुछ ही मिनट में कम कर देता है। यही नहीं, जिन लोगों को दही डाइजेस्ट नहीं होती वो योगर्ट खा सकते हैं क्योंकि ये आसानी से डाइजेस्ट होता है। तो Curd और दही दोनों ही अलग-अलग प्रोडक्ट हैं जिनका स्वाद काफ़ी मिलता-जुलता है, साथ ही दोनों ही दूध से बनते हैं। इसलिए आइंदा जब भी इन दोनों का सेवन करें तो दोनों के फर्क को समझ लें। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसे ही जानकारी के लिए देखते रहिए Boldsky और हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए।